अलो बच्चों, class prep students, how are you बच्चों, कैसे हैं आप लोग, तो देखिए आज आपका math का turn है ना, तो इसके पहले आपने math में क्या पढ़ा था बेटा, इसके पहले आपने greater than और less than यानि कौन सा नमबर चोटा है और कौन सा नमबर बढ़ा है ये पढ़ा था, आज आप नया chapter स स्टार्ट करोंगे, ओके वीटा, तो नये chapter में क्या है ये आपको समझना पड़ेगा, अभी आपके लिए नया है, addition मतलब जोड, subtraction मतलब घटाना, 1 to 20, 1 से 20 तक के नमबर का घटाना आपको और जोडना सिखाया जाएगा इस chapter में ठीक, जैसे इसो देखो, look and learn, देखो और पढ़ो, there are three words on the tree, यहाँ पे देखो कहा है ना, bird है, कितनी word है, one, two, three, three, three word कहा है, three पे है ना, पेड़ पे, फिर कहा है, two more join them, अब उसमें two words को और जोड देना है, one, two, three, four, five, तो हमने जोड दिया, तो हमारे पास कितनी word हो गई, five words हो गई, पेड़ पे ना, पहले three थी, फिर two और आ गई, तो three और two मिला के five हो गई, तो दो को कहरा है, three words plus two words, मिला के five words, तो हम कहते है, three plus two is five, three और two को जोडने पर five होता है, we write this, हम इसको कैसे write करेंगे, three plus two, three लिखेंगे, plus two, वराबर five, ठीक है, zero is addition, zero जोडना है, कह रहा है, look and understand these patterns, इसको देखो और समझो, there are eight oranges in the basket, यहाँ पर eight oranges basket में है, now at zero, अब उसमें हम zero oranges और जोड देते हैं, तो कितने orange हो जाएंगे, जब हम eight में zero जोडनेंगे, तो हम इसमें कह रहा है, जब eight में zero जोड देंगे, तो eight ही रहेगा, वो ना तो बढ़ेगा, ना तो बढ़ेगा, eight plus zero is equal to eight, the sum of zero and any number is always that number, देखो कहा रहा है, sum of zero, zero का जो जोड होता है, किसी भी number में हमेशा वही रहता है, two plus zero जोड़ेंगे तो two ही आएगा, three plus zero जोड़ेंगे तो three ही आएगा, four plus zero जोड़ेंगे तो four ही आएगा, five plus zero, five, six plus zero, six, seven plus zero, seven, eight plus zero, eight, nine plus zero, nine, तो कह रहा है, add में जब हम किसी number को जोड़ेंगे तो वो बढ़ जाएगा, और अगर zero जोड़ेंगे तो वो इतना ही रहेगा, अब देखें, adding one, when one is added, जब किसी number में one जोड़ता है, तो we get the next number, हम क्या कहते हैं, दूसरा number हमें मिल जाता है, जैसे there was one rabbit in the park, पार्क में कितने rabbit है, one rabbit है, one more rabbit came here, वहाँ एक और rabbit यानि खरगोश आ गया, तो one में one जोड़ देंगे, तो one और one मिलाके हो जाएगा two, ठीक है, now there are two rabbits in the park, तो कह रहा है, इसी तरह से two plus one, जिस भी number में हम one जोड़ेंगे, वो उसके एक number बढ़ जाएगा, जैसे two में one जोड़ेंगे तो three, three में one जोड़ेंगे तो four, four में one जोड़ेंगे तो five, five में one जोड़ेंगे तो six, six में one जोड़ेंगे तो seven, seven में one जोड़ेंगे तो eight, तो इस तरह से one number जब add कर देंगे, तो वो number एक number आगे बढ़ जाएगा, eight में one जोड़ेंगे, nine, nine में जोड़ेंगे तो ten, ten में तो 12 इस तरह से एक एक नंबर बढ़ता चला जाएगा ठीक है यहां तक आपको पढ़ना है उसके आगे मैं नेक्स्ट रन में समझाऊंगी इसको आप जोड के समझ के अपनी कॉपी पर राइट करेंगे यह वाला इक्जामपल और ये वाला एक्जामपल सिमिलर्ली वाला ठीक है किसने से कितना जो और जितना आप बना सकते हो नंबर उसके आगे के आप बनाओगे जैसे 9 के आगे लिखा 10 प्लस 0 10 11 प्लस 0 11 ऐसे और यहां पर 7 8 तक है तो 8 प्लस 1 9 9 प्लस 1 10 इस तरह से आप बनाके मेरे प बाइ